तो इस Video में मैं आपको Newcriticism के Key Concepts समझाऊंगा। Newcriticism के कुछ टॉपिक्स को मैं पहले से कवर कर चुका हूं, जैसे कि seven types of ambiguity by William Empson. अगर आपने उस Video को नहीं देखा है तो आप ऊपर आई बटन पर क्लिक करके उसे चेक कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम शुरू करेंगे इंटेंशन Fallacy और Affective Fallacy से। इंटेंशन Fallacy और Affective Fallacy ये दो Key Concepts हैं जिन्हें एक बुक, बुक का नाम है the verbal Icon, subtitle भी आप ध्यान में रखिए, the verbal icon studies in the meaning of poetry में मेंशन किया था विलियम के विमसेट और मुनरो बियर्डस्ले ने। अब जैसे कि Newcriticism कहता है कि टेक्स्ट को क्लोजली एनालाइज करो, तो हम क्या करते हैं ना, हम ये जो टेक्स्ट है Affective Fallacy, इंटेंशन Fallacy, इसको क्लोजली एनालाइज करते हैं। देखिए सबसे पहले हम Fallacy को समझते हैं। Fallacy का मतलब क्या होता है? Fallacy का मतलब होता है एक रॉन्ग आइडिया या एक रॉन्ग बिलीफ जो आपने टेक्स्ट को पढ़कर बना लिया हो। क्योंकि विमसेट और बियर्डस्ले इनका कहना था कि इस Fallacy की वजह से जो रीडर होता है ना वो रिजल्ट पर फोकस करने लगता है कि मे बी वो जो टेक्स्ट है वो किस तरह से राइटर की हिस्ट्री से जुड़ा हुआ है या क्या उसमें इमोशनल इफेक्ट है। लेकिन रीडर को हमेशा से ही टेक्स्ट पर फोकस करना चाहिए। जैसे कि मान लीजिए आपने एक पोइट्री लिखी और अपने दोस्त को दी और आपका दोस्त कहता है बहुत अच्छी लिखी है, तो सिंपली समझिए, देखिए यहाँ Fallacy हुई क्योंकि बिना पोइट्री के टेक्स्ट को एनालाइज किए कि कौन-कौन सी लाइंस उसमें मेंशन है, सीधे रिजल्ट पर बात आ गई कि बहुत अच्छी लिखी है, तो यहाँ हुई Fallacy. अब मैं आपको बहुत सिंपल तरह से समझाता हूँ। अगर आप एक पोइट्री पढ़ रहे हैं और आप ये जानने की कोशिश कर रहे हैं कि राइटर का क्या इंटेंशन रहा हो पोइट्री लिखते समय, तो आप कर रहे हैं इंटेंशन Fallacy, एक ऐसी गलती जिसमें आप उस पोइट्री के टेक्स्ट को राइटर से कनेक्ट कर रहे हैं। दूसरा है Affective Fallacy. Affective Fallacy में पोइट्री पढ़ने के बाद आपके अंदर जो फीलिंग्स आई, जो इमोशंस आई, अगर आपने उसके बेस पर पोइट्री को एनालाइज कर लिया, उस टेक्स्ट को एनालाइज कर लिया, तब आप करते हैं Affective Fallacy की मिस्टेक। तो आखिर करें क्या, किस तरह से एनालाइज करें? देखिए Newcriticism में कहा जाता है कि आपको टेक्स्ट पर फोकस करना है, आप क्लोज रीडिंग करिए, आप टेक्स्ट के फॉर्म्स को देखिए, आप सिंबल्स देखिए, मेटाफोर देखिए, आप लिटरेरी डिवाइसेस को चेक कर सकते हैं और साथ ही साथ आपको मल्टीपल इंटरप्रिटेशन की थ्योरी को अपनाना पड़ेगा। अगर आप एक लाइन का इंटरप्रिटेशन देते हैं तो ज़रूरी नहीं है कि दूसरा भी वैसे ही इंटरप्रिटेशन दे, कुछ भी हो सकता है। फॉर Example, अगर मैं एक लाइन बोलूं child is the father of man, मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से जो चाइल्ड होता है, बच्चा होता है, बहुत प्योर हार्टेड होता है, इसलिए उसे हम मैन का फादर कंसिडर कर सकते हैं। लेकिन किसी दूसरे के पॉइंट ऑफ व्यू से उसे इस तरह से भी कह सकते हैं कि एक इंसान जो बड़ा हो, बुजुर्ग हो, कुछ भी हो, उसके अंदर हमेशा से ही एक बच्चा होता है। इस तरह से भी इसे बता सकते हैं। दोनों ही शर्तों पर आप ये नहीं कह सकते कि मेरा पॉइंट ऑफ व्यू गलत है या उनका पॉइंट ऑफ व्यू गलत है, लेकिन आपको भी और मुझे भी पता है कि ये जो लाइन है, इस लाइन को विलियम वर्ड्सवर्थ ने लिखा था। लेकिन जब विलियम वर्ड्सवर्थ इस लाइन को लिख रहे होंगे तो उनके दिमाग में क्या चल रहा होगा ये कोई भी नहीं बता सकता। वो एक डिफरेंट टाइमलाइन थी, ये एक डिफरेंट टाइमलाइन है, तो यहाँ डिफरेंट तरह से चीज़ें चलती हैं। टी एस एलियट भी इसे सपोर्ट करते हैं। उनकी एक लाइन आप याद रखिए, honesty criticism and sensitive appreciation directed not upon poet but upon the poem. Second concept जो मैं आपको समझाऊंगा इस Video में वो है The Heresy of Paraphrase. देखिए, इसमें हम समझेंगे कि हेरेसी किसे कहते हैं। हेरेसी कहते हैं कि एक ऐसा बिलीफ जो कि पहले से जो बिलीफ चलते आ रहे हैं उसमें से अलग हो। और पैराफ्रेज का मतलब होता है किसी चीज़ को ट्रांसलेट करना। पैराफ्रेज मतलब उसको बदल देना, उसका स्ट्रक्चर चेंज कर देना या उसे पूरी तरह से समझने के लिए उसे शॉर्ट कर लेना। तो The Heresy of Paraphrase ये एक चैप्टर है the well rot urn में, जिसे लिखा था New Criticism के राइटर, एक अमेरिकन क्रिटिक क्लिनिथ ब्रूक्स ने। The well rot urn, इसका एक सबटाइटल भी आप ध्यान में रखिए, studies in the structure of poetry. और ये जो टाइटल है, इस टाइटल को ना जो एक जॉन डन की पोइट्री है कैननाइजेशन, उसमें से लिया है। फोर्थ स्टेंजा में वो लाइन मेंशन है the well rot urn करके, वहां से ये टाइटल लिया गया है। यूजीसी नेट में ये क्वेश्चन पूछा गया था। मैंने आपको अपनी पहली वाली Video the New Criticism का जो इंट्रो था उसमें बताया था कि आप टेक्स्ट को पूरी तरह से पैराफ्रेज नहीं कर सकते। तो यहाँ क्लिनिथ ब्रुक्स ने एक स्टेटमेंट दिया है, a true poem is a simulacrum of reality. Simulacrum का मतलब क्या होता है? सिमुलैक्रम का मतलब है रेप्लिका, एक तरह से नकल, रियलिटी की नकल होती है सिमुलैक्रम। अगर मैं आपको सिंपली बताऊं कि वो क्या कहना चाहते हैं, तो उनका कहना है कि टेक्स्ट की मीनिंग तो आप जान सकते हैं, लेकिन आप पूरी तरह से उसे पैराफ्रेज नहीं कर पाएंगे, पूरी तरह से नहीं समझ पाएंगे जब तक कि आप उसके स्ट्रक्चर को, उसके मेटाफोर, उसके लिटरेरी डिवाइसेस को प्रायोरिटी ना दे, उसको पहले ना समझे। तो सबसे पहले आपको क्या समझना है, आपको उसका स्ट्रक्चर, आपको आयरनी, आपको सिंबल्स, जो भी उसके लिटरेरी डिवाइसेस है उसको समझना है, फिर आपको समझना है उसकी मीनिंग को। तो दोस्तों आज के इस Video के लिए इतना ही। अगर आपने पहली वाली Video नहीं देखी है तो इस Video पर जरूर क्लिक कीजिए, New Criticism intro.